नमस्कार दोस्तों, आप सभी का welcome है पीएस क्लासेज में। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं, सबसे विश्वसनीय और प्रमाणित सूचना लेकर के पीएस क्लासेज प्रयागराज से प्रेजेंट होता है। तो दोस्तों बिग ब्रेकिंग न्यूज़, पांच भर्तियों की अंतिम तारीख शीघ्र, पदों की संख्या, चयन प्रक्रिया, पूरी जानकारी के साथ जल्द करें आवेदन अगर योग्यता हो तो। इंतजार की घड़ी समाप्त, खुशखबरी आपके लिए। लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक भी आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और राइट साइड में बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलिए बात करते हैं, पांच भर्तियों की अंतिम तारीख शीघ्र है, पदों की संख्या क्या है और चयन प्रक्रिया क्या है, पूरी जानकारी के साथ। आइए दोस्तों बात करते हैं। सबसे पहले आपको बता दें, यूपी पीएससी ने जारी किया विज्ञापन, एक सौ तिहत्तर पद पर सब रजिस्ट्रार, लॉ ऑफिसर आदि पद रिक्त हैं। आयु सीमा की अगर हम बात करें तो न्यूनतम आयु सीमा इक्कीस वर्ष और अधिकतम आयु चालीस वर्ष निर्धारित है। आयु की गणना एक जुलाई दो हज़ार तेईस के अनुसार होगी। दोस्तों आपको बता दें कि पात्रताएं भी बताई गई हैं कि किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन, देवनागरी लिपि में लिखने का ज्ञान एवं अन्य निर्धारित पात्रताएं हैं। वेतनमान भी आपका बताया गया है और चयन की प्रक्रिया के विषय में भी आपको पूरा बताया गया है कि चयन के लिए प्रारंभिक परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। प्रारंभिक परीक्षा उत्तीर्ण करने वाले अभ्यर्थियों को मुख्य लिखित परीक्षा के लिए बुलाया जाएगा और मुख्य परीक्षा के बाद जो आपका साक्षात्कार होगा, अंतिम परिणाम उसी के आधार पर जारी किया जाएगा। इसी के साथ दोस्तों आप देख सकते हैं सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया में नौकरी का मौका। सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया की अगर हम बात करें डियर फ्रेंड, तो आप देख सकते हैं कुल पद जो है पाँच हज़ार हैं। अगर ज़रूरी तारीख की हम बात करें तो आप देख सकते हैं अप्लाई करने की आखिरी तारीख तीन अप्रैल दो हज़ार तेईस है, अर्थात कल तक है। क्वालिफिकेशन की बात करें तो ग्रेजुएट स्थानीय भाषा में फ्लुएंट होना चाहिए और ऑनलाइन एग्ज़ाम की तारीख की अगर बात करें तो अप्रैल के दूसरे हफ्ते में है। फॉर्म फीस के बारे में भी बताया गया है, जनरल ओबीसी के लिए आठ सौ रुपये, S C S T female के लिए छः सौ रुपये। और दोस्तों यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस भी बताया गया है कि ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होंगे और आप देख सकते हैं यहाँ पर ये सारी चीज़ें आपको बताई गई हैं। और इसी के साथ दोस्तों हम बात करने जा रहे हैं यहाँ पर कुल पद आपके हैं दो हज़ार आठ सौ उनसठ। ज़रूरी तारीख की बात करें तो आवेदन की आखिरी तारीख है छब्बीस अप्रैल दो हज़ार तेईस। पद का नाम बात करें तो एस एस ए एक सौ पचासी पद हैं। स्टेनोग्राफर की बात करें तो दो हज़ार छः सौ चौहत्तर हैं। एज लिमिट की बात करें तो अठारह से सत्ताईस है। और बात करें क्वालिफिकेशन की तो ग्रेजुएशन ग्रेजुएशन है। और बात करें सिलेक्शन प्रोसेस की तो लिखित परीक्षा, computer data entry test, document verification. और यहाँ पर दोस्तों हम बात करें तो जनरल ओबीसी के लिए सात सौ रुपये, एस सी एस टी के लिए फ्री है। सैलरी आपकी पच्चीस से पैंतालीस हज़ार रुपये है। तो दोस्तों ये हो गई। और इसी के साथ हम बात करेंगे यहाँ पर एक अगला जो है विज्ञापन है कुल पद आपके हैं तीन हज़ार एक सौ बीस। आवेदन की आखिरी तारीख है चार मई दो हज़ार तेईस। और T G T P G T पद का नाम है। फॉर्म भरने के लिए J S S C dot N I C dot in पर जाना है। और इसी के साथ दोस्तों बात करें तो क्वालिफिकेशन बी एड की डिग्री भी मांगी गई है। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो C B T main exam होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और फॉर्म फीस भी सभी के लिए सौ रुपये रखे गए हैं। सैलरी सैंतालीस हज़ार से वन पॉइंट फाइव लाख तक होगी। तो जैसा कि आप जान सकते हैं झारखंड से विज्ञापन आया हुआ है और इसकी आखिरी तारीख जो है चार मई है। और इसी के साथ दोस्तों हम बात करेंगे एयरफोर्स अग्निवीर के लिए भरे फॉर्म, जो कि डेट बढ़ गई है और अगर आपकी क्वालिफिकेशन है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। कुल पद ऐलान नहीं है। क्वालिफिकेशन की बात करें तो फिफ्टी परसेंट के साथ ट्वेल्थवीं पास पी सी एम चाहिए। सिलेक्शन प्रोसेस की अगर हम बात करें तो लिखित परीक्षा, फिजिकल टेस्ट, मेडिकल टेस्ट। और बात करें फॉर्म की अगर हम बात करें तो सभी वर्ग के लिए दो सौ पचास रुपये हैं। और सैलरी की बात करें तो पहले साल इक्कीस हज़ार रुपये महीना और दूसरे साल अगर हम बात करें तो आप देख सकते हैं इतना रुपया महीना है। और तीसरे साल बात करें तो इतना है रुपया महीना और चौथे साल बात करें तो इतना है। लेकिन दोस्तों अगर हम एज की बात कर लें तो सत्रह साढ़े सत्रह से इक्कीस वर्ष के बीच होना ज़रूरी है। ज़रूरी तारीख की बात करें तो फॉर्म भरने की आखिरी तारीख इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस है, जो कि बढ़ा दिया गया है। अब आपका जो है तारीख जो कर दिया गया है चार अप्रैल कर दिया गया है। कब कर दिया गया है? चार अप्रैल कर दिया गया है डियर फ्रेंड। तो आपको ध्यान देना है, आपके पास अभी समय है। देख सकते हैं वायुसेना अग्निवीर के आवेदन की अंतिम तिथि बढ़ी, परीक्षा जो है बीस मई को और अग्निवीर की भर्ती के लिए आवेदन की अंतिम तारीख बढ़ाकर चार अप्रैल दो हज़ार तेईस कर दी गई है। और दोस्तों जो कि पहले इकतीस तक थी, तो आप इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर जा कर के भर सकते हैं। और इसी के साथ हम बात करेंगे आर आई सी में निकली भर्ती पाँच सौ अंठानवे पद और आई सीमा आप देख सकते हैं ये है तीस तैंतीस पैंतीस निर्धारित है। पात्रताएं अगर हम बात करें तो उम्मीदवार के पास मान्यता प्राप्त स्थान से graduation, post graduation, B Tech, M Tech व अन्य निर्धारित पात्रताएं होनी चाहिए। वेतन के बारे में भी बताया हुआ है। और चयन की प्रक्रिया की अगर हम बात करें तो आप देख सकते हैं चयन के लिए पदानुसार लिखित परीक्षा, साक्षात्कार का आयोजन किया जाएगा। साक्षात्कार के लिए आधार पर शॉर्टलिस्ट किए गए अभ्यर्थियों को मूल दस्तावेजों के सत्यापन के लिए बुलाया जाएगा। लिखित परीक्षा साक्षात्कार में उपस्थित अभ्यर्थियों को जो है लास्ट रूप से फाइनल किया जाएगा। अब दोस्तों हम बात करें बी एड, अब आप दस अप्रैल तक फॉर्म भर सकेंगे। दोस्तों आपको बता दें कि विश्वविद्यालय ने बी एड की संयुक्त प्रवेश परीक्षा के लिए ऑनलाइन फॉर्म भरने की तिथि दस अप्रैल तक बढ़ा दी है। हालांकि पाँच अप्रैल तक फॉर्म भरने में छात्र छात्राओं को कोई भी शुल्क नहीं देना पड़ेगा। इस बार बी एड की संयुक्त प्रवेश परीक्षा कराने की जिम्मेदारी शासन ने बुंदेलखंड विश्वविद्यालय को दी है। तो आप देख सकते हैं। तो दोस्तों ये रही आपकी जो है पांच भर्तियों की अंतिम तारीख।
तो अगर आपकी योग्यता है तो आप जो है अप्लाई कर दें और ये अवसर जाने न दें। दोस्तों, सबसे विश्वसनीय और प्रमाणित सूचना के लिए अगर आप चाहते हैं कि सबसे पहले आप तक इन्फॉर्मेशन पहुंचे तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, राइट साइड में बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलें। Thanks for watching my video.